पिछले भाग में राज्य उत्तरदायित्व का अर्थ, उसकी परिभाषा और विभिन्न क्षेत्रों में राज्य उत्तरदायित्व के अंतर्गत अंतर्राष्ट्रीय अपचार पर हमारी चर्चा रही। आज का इसी के अंतर्गत विभिन्न क्षेत्रों में राज्य उत्तरदायित्व जो है, उसमें हमारा दूसरा बिंदु रहेगा विदेशी व्यक्तियों के कृत्य के प्रति राज्य उत्तरदायित्व। अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत ये स्वीकार किया जाता है कि किसी राष्ट्र के रहने वाले विदेशियों को भी सामान्यतः वही अधिकार दिए जाएँ जो वहाँ के नागरिकों को दिए जाते हैं। ये बात मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत स्वीकार की जाती है। और इसी कारण ये राष्ट्रों का उत्तरदायित्व है कि वे विदेशियों के अधिकारों को या विदेशियों के अधिकारों की उसी प्रकार रक्षा करें जिस प्रकार वह अपने नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करते हैं। विदेशियों के प्रति राष्ट्र के उत्तरदायित्व कई प्रकार के हो सकते हैं। यानी जो राष्ट्र हैं, उनका उत्तरदायित्व है कि वह विदेशियों के अधिकारों की उसी प्रकार रक्षा करें जिस प्रकार वह अपने नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करते हैं। और इसके अंतर्गत विदेशियों के प्रति जो राष्ट्र के उत्तरदायित्व वो क्या हो सकते हैं? तो उसमें हम कई प्रकार इनके गिना सकते हैं, जैसे यानी विदेशियों के प्रति राष्ट्र के उत्तरदायित्व के प्रकार। तो जैसे एक तो ये हो सकता है व्यक्तियों से संबंधित राज्य के उत्तरदायित्व, व्यक्तियों से संबंधित राज्य के उत्तरदायित्व। यदि राज्य में रहने वाले किसी विदेशी को वहाँ रहने वाले नागरिकों द्वारा कोई क्षति या कोई हानि पहुँचती है तो उस विदेशी को अधिकार प्राप्त है कि वह उस राज्य की विधि के अनुसार क्षतिपूर्ति के लिए दावा प्रस्तुत करे। इसी दशा में या इस स्थिति में राष्ट्रीय जो न्यायालय हैं, वे विदेशी व्यक्तियों के अधिकारों की रक्षा करते हैं। और यहाँ पर यह स्पष्ट एक करना उचित होगा कि राष्ट्रीय न्यायालयों के निर्णय विदेशी व्यक्तियों पर उसी प्रकार बाध्यकारी होंगे या होते हैं जिस प्रकार उस राज्य के नागरिकों पर। परंतु यदि किसी राष्ट्रीय न्यायालय का निर्णय स्वेच्छाचारी अथवा न्याय के विरुद्ध है तो विदेशी व्यक्ति अपने राष्ट्र को इसकी सूचना देकर राजनीतिक रूप से अपने मामले का निर्णय अंतर्राष्ट्रीय विधि के सिद्धांत के आधार पर करवा सकता है। परंतु इस विषय में क्योंकि राजनीतिक मामलों का अधिक प्रभाव पड़ता है, इसलिए कहना उचित नहीं होगा कि इस विषय में राज्य का कोई उत्तरदायित्व होता है। तो ये एक प्रकार हो गया। दूसरी हम बात करें जन हिंसा के लिए राज्य उत्तरदायित्व है। सामान्यतः जन हिंसा के लिए राज्य उत्तरदायित्व तभी ठहराया जा सकता है जबकि उसने उसे रोकने या दबाने का उचित प्रयास न किया हो।
फैनविक कहते हैं, यानी फैनविक के अनुसार आकस्मिक जन हिंसा के लिए आमतौर से राज्य को उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता, परंतु यदि राज्य ने उसे रोकने का उचित प्रयास या श्रम नहीं किया तो वह उत्तरदायी होगा। परंतु ये मापदंड बड़ा ही निश्चित और स्पष्ट है। श्रम या रोकने का प्रयास समय तथा परिस्थिति पर निर्भर करेगा। फैनविक के अनुसार उचित श्रम क्या है, ये समय तथा परिस्थितियों पर निर्भर करता है। ये मापदंड इतना स्पष्ट है कि बहुधा विधिशास्त्री अपना मत प्रकट करते हैं कि जनहिंसा की अवस्था में राष्ट्र को उत्तरदायी नहीं ठहराया जा सकता। परंतु ये मत पूर्णतः उचित नहीं है, क्योंकि देश जैसे मान लो इंग्लैंड या अमेरिका इस मत का समर्थन नहीं करते हैं। यदि यदि विदेशी व्यक्ति का कोई अधिकार है तो इस विषय में राज्य उत्तरदायित्व और भी बढ़ जाता है। अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं के अधिकारों के विषय में भी राज्य का दायित्व होता है। इस विषय में संयुक्त राष्ट्र की सेवा में हुई क्षति के लिए क्षतिपूर्ति संबंधी वाद अथवा काउंट बर्नाडाटे का मामला विशेष रूप से उल्लेखनीय है। यानी संयुक्त राष्ट्र की सेवा में हुई क्षति के लिए क्षतिपूर्ति। तो इस चीज़ को हम थोड़ा सा डिटेल से समझते हैं, उस पर चर्चा करते हैं। काउंट बर्नाडाटे फिलिस्तीन में अरब तथा यहूदी संघर्ष में मध्यस्थता करने के लिए संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद द्वारा नियुक्त किए गए थे। यानी एक जो शब्द आया है, राष्ट्र की, संयुक्त राष्ट्र की सेवा में हुई क्षति के लिए क्षतिपूर्ति संबंधी वाद उन्नीस सौ उनचास अथवा काउंट बर्नाडाटे का जो मामला। तो ये काउंट बर्नाडाटे वाला ये क्या मामला उन्नीस सौ उनचास वाला? तो इसको थोड़ा सा अपन समझेंगे। जो काउंट बर्नाडाटे हैं, वे फिलिस्तीन में अरब तथा यहूदी संघर्ष में मध्यस्थता करने के लिए यूएन की सुरक्षा परिषद द्वारा नियुक्त किए गए थे। 17 सितंबर 1948 में जेरूसलम के उस क्षेत्र में जो कि इजराइल के अधिकार में था, उनका तथा फ्रांसीसी परीक्षक का वध कर दिया गया। इस विषय में संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से उन्नीस सौ उनचास में सलाह मांगी कि ऐसे मामलों में संयुक्त राष्ट्र अपनी सेवा में नियुक्त अधिकारी की क्षति के लिए क्षतिपूर्ति का दावा कर सकता है अथवा नहीं। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने अपना निर्णय दिया कि संयुक्त राष्ट्र एक अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति है, जिसको अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत अधिकार तथा कर्तव्य प्राप्त हैं तथा वह अपनी सेवा में नियुक्त अधिकारियों की क्षति के लिए क्षतिपूर्ति की मांग कर सकता है।
यहाँ मैं एक विशेष बात और बता दूँ। न्यायालय ने यह भी कहा कि अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत संस्था की वह शक्तियाँ मानी जानी चाहिए जो यद्यपि चार्टर में उल्लिखित नहीं है, परंतु आवश्यक लक्ष्यार्थ द्वारा उसके कर्तव्यों के पालन के लिए आवश्यक हैं। तो अपनी बात चल रही थी तो उसमें मैं बताया था कि संयुक्त राष्ट्र की महासभा ने अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय से उन्नीस सौ उनचास में सलाह मांगी कि ऐसे मामलों में संयुक्त राष्ट्र अपनी सेवा में नियुक्त अधिकारी की क्षति के लिए क्षतिपूर्ति का दावा कर सकता अथवा नहीं। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय ने अपना निर्णय दिया कि संयुक्त राष्ट्र एक अंतर्राष्ट्रीय व्यक्ति है जिसको अंतर्राष्ट्रीय विधि के अंतर्गत अधिकार तथा कर्तव्य प्राप्त हैं तथा वह अपनी सेवा में नियुक्त अधिकारियों की क्षतिपूर्ति के लिए क्षतिपूर्ति की मांग कर सकता है। अतः संयुक्त राष्ट्र के महासचिव ने इजरायली सरकार से क्षतिपूर्ति की मांग की। इजरायली सरकार ने क्षतिपूर्ति के रूप में धन तो दिया, परंतु इस विषय में कोई विधि में उत्तरदायित्व स्वीकार नहीं किया। दूसरे शब्दों में इजराइल ने यह स्वीकार नहीं किया कि ये उसका राष्ट्रीय कर्तव्य था कि वह जनहिंसा में उत्पन्न क्षति की पूर्ति करे। निष्कर्ष में यह कहा जा सकता है कि यद्यपि अभ्यास में राज्य राजनीतिक कारणों से जनहिंसा से उत्पन्न क्षति की पूर्ति करने को तैयार हो जाते हैं, परंतु वह इसे विधि के उत्तरदायित्व के रूप में स्वीकार करते हैं। इसी में ये दूसरी बात हमारी जनहिंसा के लिए राज्य का उत्तरदायित्व प्रकार की बात करें। तीसरी हम लेते हैं विप्लवकारियों द्वारा किए गए कार्यों के प्रति उत्तरदायित्व है। इस विषय में सामान्य नियम है कि राज्यों का उत्तरदायित्व है कि वे विप्लवकारियों के द्वारा किए जाने वाले हिंसात्मक कार्यों को रोकने का पूरा प्रयास करें, परंतु इसमें मतभेद है कि यदि राज्य ऐसा हिंसात्मक कार्यों को नहीं रोक पाते तो उनका उत्तरदायित्व होगा अथवा नहीं। फेनविक के अनुसार विप्लवकारियों के कार्यों के मामले में राज्यों के उत्तरदायित्व का सिद्धांत जनहिंसा के सिद्धांत से भिन्न है। जब किसी राज्य में क्रांति होती है तो इसके, इससे वह परिकल्पना उत्पन्न होती है कि उस राज्य में उसे दबाने के लिए उचित श्रम करेगा, क्योंकि ऐसे क्रांतिकारियों को फौरन दबाने में राज्य का हित निश्चित होता है। एक सिद्धांत है काल्वो सिद्धांत, वो इस संबंध में अपन उस पर चर्चा करनी हमारी जरूरी है। काल्वो सिद्धांत क्या है? इस सिद्धांत को अर्जेंटीना के जो विद्वान हैं काल्वो, उन्होंने प्रतिपादित किया था, इसलिए इसका नाम भी उनके नाम से क्या हो गया, काल्वो सिद्धांत हो गया। इस सिद्धांत के अनुसार गृह युद्ध अथवा विप्लव के दौरान विदेशियों की क्षति के लिए राज्य की जिम्मेदारी नहीं है, क्योंकि यदि ये जिम्मेदारी मान ली जाए तो बड़े राज्यों को दुर्बल राज्यों की स्वतंत्रता में हस्तक्षेप करने का अधिकार प्राप्त हो जाएगा और इससे राज्यों तथा विदेशियों के मध्य अनुचित असमानता स्थापित होगी। परंतु अनेक राज्य जैसे इंग्लैंड, अमेरिका आदि इस सिद्धांत को पूर्ण रूप से स्वीकार नहीं करते हैं, क्योंकि राज्य में बहुधा विद्रोह विप्लव हुआ करता है, इसलिए ये परिकल्पना कि राज्यों ने उचित प्रयास किया दुर्बल हो जाती है। स्टॉर्क के अनुसार किसी संविदा में काल्वो उपधारा लगाने का उद्देश्य यह होता है कि विवाद होने पर उसी राज्य के न्यायालय को इसे निपटाने का क्षेत्राधिकार रहे तथा अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय को इस संबंध में क्षेत्राधिकार न हो तथा राजनयिक कार्रवाई को भी रोका जा सके, जिससे संबंधित व्यक्ति अपने राज्य से राजनयिक कार्रवाई की अपील न कर सके। इस संबंध में स्टार्क ने विधिक स्थिति का सारांश निम्नलिखित दिया है। क्या दिया? पहली बात, जहाँ तक काल्वो उपधारा द्वारा नागरिकों के अपने प्रभुत्व संपन्न शासक द्वारा संरक्षण का अभित्याग किया जाता है, वह शून्य होता है। दूसरी बात, यदि संबंधित व्यक्ति के साथ जहाँ अपचार होता है, वहाँ के राज्य में ये उपायों का सहारा नहीं लेता है तथा अपने राज्य से हस्तक्षेप के लिए कहता है तो इसके तात्पर्य ये होते हैं कि वह जिस राज्य में अपचार हुआ है उसे हीन समझता है, ये उचित नहीं है। और तीसरी बात, यदि उपधारा में दावेदार के राज्य द्वारा हस्तक्षेप न करने का प्रयास होता है तो वह शून्य होता है। निष्कर्ष में ये कह सकते हैं कि इस उपधारा के बावजूद नागरिक जिस देश की राष्ट्रीयता का होता है, उसे अपने नागरिक के संरक्षण के संबंध में अधिकार होता है। तो ये हमारा जो दूसरा पॉइंट था, वह पूरा हुआ। यानी विभिन्न क्षेत्रों में राज्य जो उत्तरदायित्व, उसमें एक पहले भाग में हमने अंतर्राष्ट्रीय उपचार लिया था और अब दूसरा था विदेशी व्यक्तियों के कृत्य के प्रति राज्य के उत्तरदायित्व, यानी विभिन्न क्षेत्रों में जो राज्य उत्तरदायित्व है उसका, और बाकी के जो भाग हैं उन पर हम आगे के भाग में चर्चा करेंगे।